दोस्तों, कल गया था मैं market और market से मैं काफ़ी सारे Bluetooth के कार्ड लेके आया हूँ अलग अलग मॉडल के। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको इन्हीं Bluetooth card के बारे में फुल डिटेल से बताने वाला हूँ कि कौन सा कार्ड हमारा कहाँ पे यूज़ किया जाता है, कितने वोल्टेज पे काम करता है, कहाँ कहाँ पे उसे हम यूज़ कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात कि ये होलसेल प्राइस में मुझे कितने रुपए पर पीस के हिसाब से मिला है। तो सारी जानकारी मैं आज की वीडियो के अंदर आपको फुल डिटेल से दूँगा, तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। अब यहाँ पे फ्रेंड मेरे पास अलग अलग तरह के काफ़ी सारे कार्ड हैं, तो मैं एक एक करके आपको सभी कार्ड को दिखाता चलूंगा और साथ में उसका प्राइस भी बताता चलूंगा। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देख लेना, कहीं फिर बाद में आप कमेंट करके बोलो कि सर इस कार्ड का क्या प्राइस है, तो यार उस टाइम मैं थोड़ा ज़्यादा बिजी रहता हूँ तो रिप्लाई वगैरह कई बार नहीं कर पाता, तो इसीलिए आप वीडियो को अभी ध्यान से देख लेना। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड मैं आपको ये वाला कार्ड दिखा दूं। ये देखिए मेरे पास ये वाले कार्ड हैं और इसके टोटल मैं चार पीस लेके आया हूँ। ये हमारा केटी नाम से आता है और इस टाइप के जो कार्ड होते हैं हमारे Bluetooth वाले, ये कार्ड जो आजकल के लंबे स्पीकर नहीं आ रहे आजकल market में, आपने देखे होंगे काफ़ी लंबे साइज के स्पीकर आ रहे हैं, तो उनके अंदर इसी टाइप का हमारा कार्ड डला होता है। तो मेरे पास ना रिपेयरिंग में दो स्पीकर आए हुए हैं, तो उनके अंदर सेम इसी मॉडल का कार्ड लगा हुआ है, तो इसलिए मैंने इसके टोटल चार पीस ले लिए। दो पीस तो मुझे स्पीकर के अंदर ही डालने हैं, दो पीस मैंने एक्स्ट्रा ले लिए ताकि बाद में भी काफ़ी सारे ऐसे हमारे पास ग्राहक आते हैं जो इस कार्ड को परचेज करते हैं, तो वहाँ पे मैंने दो पीस एक्स्ट्रा ले लिए। तो ये जो कार्ड होते हैं इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर देखिए यहाँ पे आप दो स्पीकर लगा सकते हो, एक हमारे लिथियम आयन बैटरी से इसको सप्लाई देनी है, यहाँ पे ये इसके गाने को चेंज करने वाला सिस्टम हो गया, ये ये माइक्रो यूएसबी वाला स्लॉट हो गया, ये यूएसबी वाला स्लॉट हो गया, यहाँ पे चार्जिंग पिन है और ये इसे ऑन ऑफ करने के लिए होता है। तो कुछ इस टाइप का ये कार्ड होता है, इसके अंदर डबल साउंड आईसी लगी होती है, यहाँ पे आप देख सकते हो डबल साउंड आईसी है, तो इसकी साउंड भी काफी जबरदस्त होती है। ठीक है, इसके अंदर सिंगल आईसी वाले भी आते हैं, वो थोड़े से सस्ते आते हैं, लेकिन मैं डबल आईसी वाला लेके आया हूँ, तो इसकी साउंड क्वालिटी भी काफ़ी दमदार आपको मिलने वाली है। तो इस टाइप का ये कार्ड है, अगर आपके किसी भी Bluetooth speaker के अंदर सेम इस टाइप के मॉडल का कार्ड लगता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तो इसके मैंने टोटल चार पीस लिए हैं। तो यहाँ पे ये जो एक कार्ड मुझे यहाँ की लोकल market में पड़ा है वो पड़ा है सौ रुपये पर पीस के हिसाब से। आपकी लोकल market में इस कार्ड का क्या प्राइस है मुझे कमेंट करके आप बता सकते हो। तो इसके बाद देखिए फ्रेंड दूसरा कार्ड ये है मेरे पास, और इस कार्ड की शक्ल देख के ही आप पहचान गए होंगे कि ये कौन से Bluetooth speaker का कार्ड है। ये है हमारा टी जी एक सौ तेरह Bluetooth speaker का कार्ड, और यहाँ पे इसका मैं एक ही पीस लेके आया हूँ फ्रेंड, और ये भी किसी कस्टमर ने मुझसे डिमांड करी थी तब मैं लेके आया हूँ, क्योंकि ये स्पीकर पहले बहुत पहले चलते थे, आज से दो तीन साल पहले ज़्यादा चलते थे market में, तो इनकी डिमांड ज़्यादा रहती थी। अब इनकी डिमांड घट गई है, तो मैं सिर्फ कस्टमर डिमांड पे ये एक कार्ड लेके आया हूँ। और ये जो एक कार्ड है भी, तो इसके अंदर क्या है फ्रेंड, हमारे सिंगल साउंड आईसी वाला ये कार्ड है। इसके अंदर डबल आईसी वाला भी आता है, लेकिन उनके पास था नहीं, तो मैं यही वाला लेके आया हूँ, क्योंकि उन्होंने बोला था आपको कोई सा भी कार्ड मिल जाए आप लेके आना। तो यहाँ पे मुझे सिंगल आईसी वाला ये कार्ड मिला है, इसके अंदर सिंगल साउंड आईसी लगी हुई है। तो यहाँ पे मैं इस कार्ड को लेके आया हूँ। अब इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर हमारा एक मेमोरी कार्ड स्लॉट है और इसको ऑपरेट करने के लिए ऊपर की तरफ हमारे पांच बटन दे रखे हैं, ऑक्स केबल है, यूएसबी स्लॉट है और चार्जिंग स्लॉट है। तो यहाँ पे इस कार्ड को आप किसी भी टी जी एक सौ तेरह bluetooth speaker के अंदर लगा सकते हो। मैंने आपको फिर से बता दिया कि ये हमारा सिंगल साउंड आईसी वाला है। अगर आपको डबल साउंड आईसी वाला कार्ड मिल जाए तो बेस्ट रहता है। तो ये भी हमारा जो नॉर्मल लिथियम आयन बैटरी आती है उससे ऑपरेट होता है। यहाँ पे हमें बैटरी लगाना है, यहाँ पे हमें स्पीकर वाली वायर को जोड़ना है और ये कार्ड रेडी है। तो ये कार्ड फ्रेंड मुझे यहाँ के लोकल market में अब की बार पिचासी रुपये पर पीस के हिसाब से मिला है। आपकी लोकल market में इस कार्ड का क्या प्राइस है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तो इसको अब हम रखेंगे साइड में। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, एक कार्ड ये है और इस कार्ड को मैं पहले भी बेच चुका हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अब की बार भी मैं इस कार्ड को लेके आया हूँ, क्योंकि किसी कस्टमर ने मुझसे स्पेशली इस कार्ड को मंगवाया है। क्या होता है ना फ्रेंड, इस टाइप के जो कार्ड है ना, मुझसे काफ़ी सारे रिपेयरिंग करने वाले भी ले जाते हैं, जिनका बूफर वगैरह रिपेयरिंग का काम होता है वो भी कई बार ले जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस कार्ड के अंदर हमें एक नीचे की तरफ इसे ऑपरेट करने के लिए काफ़ी सारे बटन मिल जाते हैं। ऑक्स केबल का हमें ऑप्शन मिल जाता है, यूएसबी का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे मेमोरी कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके अंदर देखिए छोटी सी एक डिस्प्ले लगी हुई है, जिसके अंदर हमें डिस्प्ले के अंदर सारी चीज़ें दिख जाती है कि भाई किस तरीके से कौन से नंबर का हमारा गाना चल रहा है, कितनी वॉल्यूम है, कितनी नहीं है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्प्ले पे शो कर जाती है। और ये रिमोट से काम करता है। इसके साथ में देखिए इस टाइप का एक रिमोट मिलता है और ये रिमोट भी अलग से मिल जाता है market में। तो ये रिमोट वाला हमारा कार्ड है, रिमोट से भी इसको हम ऑपरेट कर सकते हैं। तो इस कार्ड को सिर्फ मैं एक ही पीस लेके आया हूँ फ्रेंड, वो भी कस्टमर की डिमांड पे। तो ये कार्ड मुझे अब की बार यहाँ के लोकल market में मिला है तीन सौ साठ रुपये का। आपकी लोकल market में इस कार्ड की क्या प्राइस है मुझे कमेंट करके बताना। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इसके अंदर ना कनेक्शन थोड़े से अलग होते हैं। अगर आप कहोगे तो कभी मैं इसके कनेक्शन के ऊपर भी डिटेल से वीडियो बना दूंगा। बाकी आप देख सकते हो इसके अंदर पीछे की तरफ स्लॉट दे रखा है, यहीं से हमें इसके कनेक्शन वायर वगैरह हमें जोड़नी होती है। तो इसको अब हम रखेंगे साइड में। उसके बाद देखिए फ्रेंड, एक कार्ड ये है और ये भी बहुत ही बिकने वाला कार्ड है फ्रेंड। और इसके मैं टोटल दो पीस लेके आया हूँ। और इस कार्ड को आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से इसके अंदर एक डिस्प्ले लगी हुई है। नीचे की तरफ इसके वॉल्यूम और गाने को आगे पीछे करने के ये स्विच वगैरह लगे हुए हैं। यहाँ पे यूएसबी का ऑप्शन दिया है, माइक्रो यूएसबी हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये कार्ड होता है और ये कार्ड भी हमारा रिमोट से ही ऑपरेट होता है। ये देखिए इस टाइप का ही रिमोट इसके अंदर भी लगेगा। ये जितने भी हमारे रिमोट वाले कार्ड होते हैं ना, ज़्यादातर उसके अंदर इसी टाइप का ही रिमोट हमारा यूज होता है। तो ये कार्ड मैंने इसके टोटल दो पीस लिए हैं, आप देख सकते हो दो पीस है मेरे और ये ब्लूटूथ वाले मॉडल हैं। देखिए ब्लूटूथ की निशानी क्या है, इसके अंदर बिना ब्लूटूथ वाला भी कार्ड आता है, उसके ऊपर आपको ब्लूटूथ का सिंबल नहीं दिखेगा, इसके ऊपर देखिए ब्लूटूथ का सिंबल भी बना हुआ है। तो जब भी आप इस टाइप के कार्ड लेके आओ तो ये सिंबल देख लिया करो, क्योंकि ये बिना ब्लूटूथ वाला भी आता है। कई बार काफ़ी सारे लोग धोखा खा जाते हैं, तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान में रखनी है। अब इस टाइप का जो कार्ड होती है फ्रेंड, इसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर हम बैटरी तो डाल सकते हैं, चार वोल्टेज की बैटरी पे काम करता है, चार से पाँच वोल्ट हमें इसको सप्लाई देनी है। लिथियम आयन बैटरी से सप्लाई दोगे तो सही से आपको साउंड नहीं मिलेगी, मैं पहले बता रहा हूँ। कम से कम आपको चार वोल्ट देनी है और ज़्यादा से ज़्यादा आप पाँच वोल्ट दे सकते हो। दूसरा, इसके अंदर साउंड नहीं आएगी, इसके अंदर आप डायरेक्ट स्पीकर नहीं जोड़ सकते। इसके लिए आपको एक ऑडियो amplifier circuit आता है छोटा सा, वो मैंने कई वीडियो के अंदर दिखाया भी हुआ है, किसी और वीडियो में मैं आपको दिखा भी दूंगा। तो उस सर्किट को लगाना पड़ेगा, ऑडियो amplifier circuit को लगाना पड़ेगा, तभी इसके अंदर साउंड आएगी, अदरवाइज साउंड नहीं आएगी। तो इसके कनेक्शन की फुल डिटेल वीडियो मैंने डाल रखी है, आप मेरे चैनल पर जाके देख भी सकते हो। और अगर आप चाहते हो कि मैं दोबारा से उसके ऊपर फुल डिटेल से वीडियो बनाऊं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना पड़ेगा, तभी मैं इसके ऊपर फुल डिटेल से वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि इसमें डायरेक्ट आप बैटरी और स्पीकर जोड़ के इसे यूज नहीं कर सकते, इसमें साउंड नहीं आएगी। तो साउंड के लिए अलग से amplifier circuit हमें यूज करना पड़ता है इस टाइप के कार्ड के अंदर। तो चलिए इसको भी हम साइड में रख देते हैं। और इस कार्ड का मैंने प्राइस नहीं बताया, तो प्राइस मैं आपको बता देता हूँ। ये कार्ड मुझे यहाँ की लोकल market में पड़ा है सौ रुपये पर पीस के हिसाब से। तो आपकी लोकल market में इस कार्ड का क्या प्राइस है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। उसके बाद देखिए फ्रेंड, एक कार्ड ये है मेरे पास, और इस कार्ड को मैं पिछली बार भी लेके आया था। जितने भी मॉडल मैं दिखा रहा हूँ ना, इसको मैं पहले भी बेच चुका हूँ और पहले भी मैंने इसका प्राइस वगैरह बताया था। हो सकता है कुछ रेट कम हो या आपकी बार ज़्यादा आपको लग रहा हो, क्योंकि इनका रेट कम ज़्यादा होता रहता है। तो ये जो कार्ड है फ्रेंड, इसके अंदर हमें काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले तो ऑन ऑफ का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाता है, ऑक्स का ऑप्शन, मेमोरी कार्ड का ऑप्शन, और यहाँ पे माइक का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है। और ये भी हमारा कार्ड रिमोट से चलता है। देखिए यहाँ पे I R लिखा हुआ है, यूएसबी का ऑप्शन हो गया, और यहाँ पे वॉल्यूम और गाने को आगे पीछे करने के लिए मोड वगैरह काफ़ी सारे फंक्शन दे रखे हैं। तो ये जो कार्ड होता है ये बहुत ही बढ़िया कार्ड होता है, क्योंकि इसके अंदर हमें कुछ भी नहीं करना, ना तो अलग से हमें साउंड amplifier circuit लगाना, कुछ भी लगाना नहीं है। सिर्फ यहाँ पे हमें अपने स्पीकर की वायर को जोड़ना है और बैटरी की वायर को जोड़ना है, और आप इससे इजीली यूज कर पाओगे। तो बहुत ही बढ़िया ये कार्ड है और डबल साउंड आईसी के अंदर ये कार्ड आता है। इसके अंदर आप देख सकते हो डबल साउंड आईसी हमारी लगी हुई है। तो ये बहुत ही बढ़िया कार्ड होता है। अगर आप कोई Bluetooth speaker बनाना चाहो घर पे तो इस कार्ड को ले सकते हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करेगा। तो यहाँ पे इस कार्ड की बात करें तो ये कार्ड फ्रेंड यहाँ की लोकल market में तीन सौ बीस रुपये पर पीस के हिसाब से मुझे ये कार्ड मिला है।
आपकी लोकल market में इस कार्ड का क्या प्राइस है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। उसके बाद देखिए फ्रेंड, एक कार्ड ये है मेरे पास, इसके अंदर भी देखिए एक डिस्प्ले लगी हुई है और यहाँ पे भी हमें काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि यूएसबी का ऑप्शन, मेमोरी कार्ड का ऑप्शन, और यहाँ पे देखिए ये भी हमारे रिमोट से काम करता है, आईआर लिखा हुआ है। जहाँ पे भी आईआर आपको लिखा मिल जाए समझ जाओ कि वो रिमोट से काम करता है। और कंट्रोल करने के लिए ऊपर नीचे साइड में हमारे स्विच दे रखे हैं और छोटी सी डिस्प्ले दे रखी है। तो ये कार्ड भी बहुत ही बढ़िया होता है और इसके अंदर भी इसे यूज करना बहुत ही आसान है। नॉर्मली हमें कुछ भी नहीं करना है, इसके अंदर हमें बैटरी लगानी है और यहाँ पे हमें एक साउंड आईसी सर्किट इसके साथ भी यूज करना पड़ेगा, तभी इसके अंदर साउंड आएगी। अगर आप सोच रहे हो कि यहाँ पे बैटरी जोड़ के डायरेक्ट हम स्पीकर जोड़ते हैं आवाज़ आ जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। तो यहाँ पे आपको उस सर्किट को जोड़ना पड़ेगा, एम्पलीफायर सर्किट आता है एक, और वो मैंने काफ़ी सारी वीडियो के अंदर बता रखा है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं किसी वीडियो में वो भी दिखा दूंगा। तो ये जो सर्किट होता है इसे हम डायरेक्ट यूज नहीं कर सकते, इसके लिए हमें एम्पलीफायर सर्किट की ज़रूरत पड़ेगी, उसके कनेक्शन करने पड़ेंगे, तब हम इसे यूज में ले सकते हैं। तो ये कार्ड भी बहुत ही बढ़िया है, बस अपना अपना यूज़ करने का तरीका है, अपना अपना एक डिज़ाइन भी है। काफ़ी सारे लोगों को ये डिज़ाइन पसंद आएगा, काफ़ी सारे लोगों को ये कार्ड पसंद आएगा। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कार्ड यूज कर सकते हो। और ये कार्ड मुझे यहाँ के लोकल market में तीन सौ रुपये पर पीस के हिसाब से मिला है। तो यहाँ पे आप देख लो कुछ इस टाइप का ये कार्ड है। आपके लोकल market में इसका क्या प्राइस है मुझे कमेंट करके बोल सकते हो। उसके बाद देखिए फ्रेंड, एक कार्ड ये है और ये बिल्कुल अलग टाइप सा कार्ड है और ये मुझे market में सौ रुपये का मिला है और इसके कनेक्शन बिल्कुल अलग हैं। इसका कनेक्शन वूफर वगैरह के अंदर हम कर सकते हैं। तो इसका कनेक्शन अगर आप चाहते हो किस तरीके से किया जाता है तो मैं इसके ऊपर भी डिटेल से वीडियो बना दूंगा। और इसको मैंने स्पेशली ख़रीदा है ये जानने के लिए कि किस तरीके से इसको हम यूज कर सकते हैं, वूफर वगैरह के अंदर भी हम लगा सकते हैं। तो इसके ऊपर डिटेल से वीडियो बहुत ही जल्दी मिल जाएगी ताकि आपको पता चल जाए कि कैसे इसे यूज किया जाता है। उसके बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने कुछ इस टाइप के वायरलेस ये ब्लूटूथ वाला जो म्यूजिक सिस्टम आता है ये हमने ख़रीदा है और ये यहाँ की लोकल market में साठ रुपये का मिला है और ये वाला भी हमें यहाँ की market में साठ रुपये का हिसाब से मिला है। आपकी लोकल market में ये दोनों कितने रुपए के मिलते हैं आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तो इस तरीके से फ्रेंड सारी चीज़ें मैंने दिखा दी। ये रह गया, ये हमारा डीसी टू डीसी बूस्टर है और इसके अंदर क्या है कि एक हमारी डिस्प्ले लगी हुई है। एक तो बिना डिस्प्ले वाली आती है, डिस्प्ले वाली है, इसके अंदर हमें अलग से मल्टीमीटर लगा के देखने की ज़रूरत नहीं होती, सारा कुछ यहाँ पे दिख जाता है। तो ये बूस्टर मैंने लिया था किसी सर्किट के अंदर लगाने के लिए, तो ये मुझे पड़ा है दो सौ पचास रुपये का। काफ़ी महंगा है वैसे तो, आपकी लोकल market में कितने का मिलता है मुझे कमेंट करके बताना। यहाँ पे तो यार दो सौ पचास रुपये का दिए, काफ़ी देर मैंने झिकझिक करी उनसे कि नहीं यार इतने का नहीं है, इतने का नहीं है, लेकिन वो बोले भाई आपको लेना है तो ले सकते हो, नहीं तो दूसरी दुकान पे देखिए। लेकिन वही है कि यार और किसी दुकान पे मिल नहीं रहा था तो मैंने इसे खरीद लिया। आपकी लोकल market में क्या प्राइस है इसका मुझे कमेंट करके बताना, डिस्प्ले वाले डीसी बूस्टर का। तो इस तरीके से फ्रेंड सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी हैं, इतने सारे मैं मॉड्यूल लेके आया हूँ, सबको प्राइस वगैरह सब कुछ बता दिया और सभी को हम Bluetooth speaker बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। अगर आपके किसी मॉडल के अंदर ये फिट होता है तो सही है, अदरवाइज आप ऐसे भी स्पीकर वगैरह लगा के इसके कनेक्शन कर सकते हो। और वो जो मैंने बताया था ना जिसके अंदर हम स्पीकर डायरेक्ट नहीं जोड़ सकते, इस कार्ड के अंदर जैसे इसके अंदर डायरेक्ट साउंड नहीं आएगी, तो इसके ऊपर मैं डिटेल से वीडियो बना रखी है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, वरना मैं एक बार दोबारा से वीडियो बना दूंगा अगर आप कहोगे तो। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।